नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों Chrome browser की। Chrome browser तो आप सभी यूज करते हैं और मैं भी करता हूं। Chrome browser की आज मैं आपको कुछ यूजफुल सेटिंग्स बताने वाला हूं, इंपॉर्टेंट सेटिंग्स बताने वाला हूं, ए टू जेड सेटिंग्स बताने वाला हूं। अगर आप Chrome browser का यूज करते हैं और Chrome browser की ए टू जेड सेटिंग्स अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो यह वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, नॉलेजेबल वीडियोस के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Chrome browser की ए टू जेड सेटिंग्स। अगर आप Google Chrome का यूज करते हैं तो Chrome browser की आप जानना चाहते हैं कि इसकी सभी सेटिंग्स क्या है, ए टू जेड सेटिंग्स क्या है। हम Chrome browser का यूज तो करते हैं लेकिन कौन सी सेटिंग्स क्या काम आती है, किस सेटिंग का क्या यूज है, तो यार ये आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, सिखाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं कराए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास नहीं पहुंचाए, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज हम जानने वाले हैं Chrome browser की ए टू जेड सेटिंग। इसके लिए दोस्तों आपके पास यहाँ पर जो Chrome browser है वो आ गया होगा, अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको मिल ही रहा होगा। Chrome browser पर आपको क्लिक करना है तो कुछ इस टाइप से आपके सामने आ जाता है। यहाँ आपके सामने कुछ इंटीरियर आ जाता है, यहाँ गूगल लिखा हुआ आ जाता है, यहाँ सर्च बार आ जाता है, नीचे आपका जो भी वेबसाइट आप विजिट करते हैं वो आ जाती है। इसके साथ दोस्तों यहाँ आपकी टैब्स आ जाती है और यहाँ आपको थ्री डॉट देखने को मिलता है, जहाँ के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। थ्री डॉट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से आप न्यू टैब पर चले जाएंगे, यहाँ से आप इनकॉग्निटो मोड में चले जाएंगे। इनकॉग्निटो टैब वो टैब होती है जिसमें आप कुछ भी सर्च करते हैं तो वो आपकी सर्च हिस्ट्री में नहीं आता है। अगर आपको अपनी पुरानी सर्च हिस्ट्री देखनी है तो वो यहाँ से देख सकते हैं। आपको किसी भी टाइप से कुछ भी डाउनलोड कराए तो वो डाउनलोड सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। अगर आपने किसी वेबसाइट को, किसी पेज को बुक मार्क कर रखा है तो वो बुक मार्क में आप देख सकते हैं। रिसेंट टैब के अंदर आप अपनी रिसेंट टैब देख सकते हैं। रिसेंट टैब में आपको वो टैब भी मिलेगी जो आपने कंप्यूटर में ऑन करी है और आपके मोबाइल में भी ऑन करी है, तो वो सभी आपको यहाँ से मिल जाएगी। यहाँ आपके सामने यहाँ डेस्कटॉप साइड मोड में लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। चलिए यहाँ से मेन और इंपॉर्टेंट ऑप्शन है सेटिंग्स है, वो है सेटिंग। सेटिंग पर हम क्लिक करते हैं, यहाँ से आपको अपना गूगल अकाउंट का इंटीरियर देखने को मिल जाता है। इसको एक तरफ रखते हैं और अब आपको क्या करना है, नीचे वाला एरिया में आते हैं। यहाँ से हमारे पास आता है बेसिक सेटिंग, यह आता है सर्च इंजन।
आप इसके अंदर कौन सा सर्च इंजन यूज में चाहते हैं, क्या आप याहू चाहते हैं, बिंग चाहते हैं, ये चाहते हैं, ये चाहते हैं, कोई से भी चाहें आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। भाई बाय डिफॉल्ट तो हम यहाँ से गूगल ही चाहते हैं तो गूगल आ रहा है। यहाँ आपके पासवर्ड, पासवर्ड के अंदर आपने अगर इसमें बाय डिफॉल्ट जितने भी पासवर्ड सेव कर रखेंगे, जब भी आप गूगल पर ऑन करते हैं तो आपको पासवर्ड सेव करने के लिए मांगा जाता है। अगर आपने जितने भी पासवर्ड्स को सेव कर रखा है तो वो यहाँ पर आएंगे। इसके साथ दोस्तों आपके पास यहाँ पर पेमेंट मेथड आएगा, अगर आपने कोई पेमेंट मेथड ऐड करना चाहते हैं तो वो आएगा। यहाँ से ऐड ऐड एड्रेस, एड्रेस के अंदर आपके वो सभी एड्रेस आ जाएंगे जो आपने ऐड करना चाहते हैं, यानी कि आप कहीं गए हैं, कहीं का कोई फॉर्म अगर आपने भरा हो, फॉर्म आपने सेव कर दिया तो वो यहाँ से आएगा। इसके बाद दोस्तों प्राइवेसी, प्राइवेसी के और एंड सिक्योरिटी, इसके अंदर आपको अपनी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी देखने को मिलेगी, जो कि क्या होती है दोस्तों, आप अपने स्मार्टफोन के जरिए कुछ भी कहीं भी सर्च करते हैं तो उसकी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी को यहाँ से चेक कर सकते हैं। सेफ्टी, यहाँ से सेफ्टी फीचर्स में से आप अपनी सेफ्टी को चेक कर सकते हैं, क्या आपका गूगल है ये Chrome browser सेफ है या नहीं है। नोटिफिकेशन को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, क्या रिंगटोन लगानी, क्या कुछ करना है वो कर सकते हैं। थीम, थीम के अंदर आप इसका कलर, लोकेशन, थीम्स को चेंज कर सकते हैं, डार्क रखना, लाइट रखना, वो चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ आपके सामने होम पेज आता है, क्या आप हमेशा होम पेज को ऑन रखना चाहते हैं नहीं, वो चेक कर सकते हैं। यहाँ से आपके पास शॉर्टकट बार आ जाती है, अगर आपको शॉर्टकट बार में यूज लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। यहाँ से आपके सामने एक्सेसिबिलिटी आ जाती है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर आप अपनी एक्सेसिबिलिटी को चेक कर सकते हैं। यहाँ से आपको साइट सेटिंग्स देखने को मिल जाती है, किसी भी साइट में आपको एज ए ऑडियो रिंगटोन को चाहिए, आपको किसी कैमरा परमिशन को चाहिए तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। लैंग्वेज के अंदर आपको Chrome browser की लैंग्वेज देखने को मिल जाएगी, अगर आप लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं, यही रखना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। यहाँ आपके सामने डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ इंपॉर्टेंट है साइट्स, साइट्स पर हम चलते हैं तो यहाँ से आपको अपना कुकीज मिल जाता है। यहाँ से आप अपने लोकेशन का एक्सेस देना चाहते हैं तो वो मिल सकता है, कैमरे का एक्सेस देना चाहते हैं तो वो मिल सकता है, माइक्रोफोन का एक्सेस देना चाहते हैं तो वो मिल सकता है। इसके बाद में मोशन सेंसर का एक्सेस देना चाहते हैं तो वो मिल जाएगा, नेट और नोटिफिकेशन का देना चाहते हैं तो वो मिल जाएगा। काफ़ी बार नोटिफिकेशन है मुझे ज़्यादा परेशान करती है, इसको मैं परमानेंटली बंद कर देता हूँ, तो नोटिफिकेशन को हमने ब्लॉक कर दिया, एक्शन नहीं मिलना चाहिए। जावा स्क्रिप्ट देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। पॉपअप को अगर आप ब्लॉक रखते हैं तो काफ़ी बार पॉपअप आपके आते रहते हैं, बार बार परेशान होते हैं, तो उनका समाधान मिल जाएगा। एड्स को अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। बैकग्राउंड को ऑटोमेटिक अगर आपका बैकग्राउंड में ये घूमता रहे, बैकग्राउंड में सर्च करता रहेगा, उसको एक्टिवेट चाहते हैं तो वो अलाउ कर सकते हैं। ऑटोमेटिक डाउनलोडिंग को चेक कर सकते हैं, करना चाहें तो। प्रोटेक्शन कंटेंट को अलाउ कर सकते हैं, साउंड को अलाउ कर सकते हैं, डेटा स्टोर को अलाउ कर सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन है यार, आप उनके यहाँ से देना चाहें वो दे सकते हैं। और यहाँ से आपके सामने हमेशा अगर आप इसे डेस्कटॉप साइट मोड में ऑन करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। तो कुछ इस टाइप की आपको Chrome browser की सेटिंग्स देखने को मिलती है। आज की इस वीडियो के अंदर हमने जानी Chrome browser की A to Z settings, Chrome browser Ki Sabhi Settings. अगर दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर Chrome browser की सभी सेटिंग्स या Chrome browser की ए टू जेड सेटिंग्स वाली वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का प्रेम पूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद। Thank you watching in this video.